जीतने के लिए खुद में हौसला होना बहुत जरूरी है, क्योंकि हारने के लिए, मेहनत ना करने के लिए, मेहनत से बचने के लिए चीजों को देखकर बस डर जाना ही काफी है। चलो डर गए चीज से, उस चीज से पीछा तो कम से कम छूटा, मेहनत तो नहीं करना पड़ेगा। तो आप समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूं। तो अपने हौसले को बनाए रखिए और अपने मेहनत के बलबूते पर आप सक्सेस तक पहुंच सकते हैं। ठीक है, क्लास को स्टार्ट करूंगा और एक बात बोलूंगा, आज शनिवार है तो क्लास कोई नहीं है, लेकिन हां शाम को छह बजे जैसे मैंने आप सभी को बोला था, धमाकेदार वीडियो आज शाम को मिलेगा आपको सिलोगिज्म के ऊपर, उस कंसेप्ट के ऊपर जिसको लेकर बहुत जन को क्लियर नहीं है, ओनली फ्यू क्या होता है, इसके ऊपर पूरा सिलोगिज्म का कंसेप्ट कैसे घूम जाता है, तो वो वीडियो बहुत बेहतरीन तरीके से आपको समझाऊंगा आज शाम को छह बजे हमारे ही चैनल success key98 पर। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आप सभी के पास नोटिफिकेशन मिल जाए। ठीक है, साथ में नोटिफिकेशन के बेल को भी दबा दीजिएगा। और किसी भी एग्जाम का ऑनलाइन जो मॉक टेस्ट है, आप सभी हमारे एप्लीकेशन जो है, हमारा खुद का ऐप्स है success key98, ये डाउनलोड करने के बाद आप एप्लीकेशन के ऊपर भी दे सकते हैं। तीन सौ उनचास वाला पैकेज अगर बाई करते हैं तो ओवरऑल हर एक एग्जाम के लिए, एसएससी हो, बैंक हो, रेलवे हो, हर एग्जाम के लिए एक साल के वैलिडिटी के साथ हर एग्जाम का टेस्ट आपको दिया जाएगा, कम से कम एक एग्जाम के लिए पच्चीस सेट। जैसे अभी आप देखोगे वहां पर रेलवे का नब्बे से ज्यादा सेट पड़ा हुआ है, प्लस एसएससी के सारे एग्जाम का पड़ा हुआ है और बैंक के भी। सो क्लास स्टार्ट करूंगा और आज कवर करने वाले हैं पच्चीस जनवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। तो देखते हैं आज का पहला जो प्रश्न है वो हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और आज का जो पहला क्वेश्चन है वो यह है, किस राज्य का चुनाव आयोग मतदाताओं द्वारा प्रतिरूपण का सामना करने के लिए चेहरे की पहचान ऐप का उपयोग करेगा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये बहुत अच्छा स्टेप भी बोल सकते हो। और ये करने जा रहा है आपका तेलंगाना राज्य, ऑप्शन नंबर डी। अब क्या है, अब देखो बहुत बार ऐसा आपने अपने इलाके में बहुत बार सुना होगा कि दूसरे के वोटर कार्ड में जो है नाम काट दिया जाता है और उसके जगह पर कोई और वोट मार देता है। तो अब ये सब जो है वो बंद होगा, अब चेहरे की भी पहचान की जाएगी। तो बहुत अच्छा स्टेप है और ये पहली बार कहां पर होगा, पूरे भारत में फर्स्ट टाइम ये हो रहा है। और ये होगा आपका तेलंग, कहां पर, तेलंगाना में। और वहां का कैपिटल क्या है, तो वो है आपका हैदराबाद। वहां के राज्यपाल कौन है, गवर्नर, तो तमिलसाई साउंडराजन। और वहां के सीएम कौन है, तो के चंद्रशेखर राव।
अगला प्रश्न हमारे सामने, किस राज्य सरकार ने हर घंटे में, हर घर में 24 घंटे पेयजल आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए गारंटी कार्ड जो है वो लॉन्च किया है, ये आपको बताना है। ये दिल्ली सरकार ने वादा किया है लोगों से कि जैसे हम लोगों ने पांच साल तक सारे वादे पूरे किए हैं, उसी तरह अगर हम इलेक्शन में दोबारा चुनकर आते हैं तो और भी इससे बेहतर काम वहां के लोगों के लिए करेंगे। अरविंद केजरीवाल जी ने ये वादा किया है और उन्होंने एक गारंटी कार्ड लॉन्च किया है जिसमें उन्होंने घोषणा की है कि अगर फिर से चुनकर आए तो अब 24 घंटे दिल्ली के लोगों को पानी वो देने का एक और वादा कर रहे हैं। जैसे उन्होंने बाकी वादा पूरा किया है, उनका कहना उसी तरह ये वादे भी वो जो है वो पूरे करेंगे अगर वो चुनकर आते हैं तो। और दिल्ली के राज्यपाल कौन है? उपराज्यपाल, तो वहां के उपराज्यपाल है आपके अनिल बैजाल, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, आदिवासी युवाओं के विकास को सुनिश्चित करने के लिए एक सप्ताह का राष्ट्रीय जनजाति युवा विनिमय कार्यक्रम जो है वो कहां पर आयोजित किया जाएगा? और ये किया जाएगा आपका पुडुचेरी में, ऑप्शन नंबर आपका डी, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने, आंध्र प्रदेश सरकार ने किस शहर को अपने नए कार्यकारी राजधानी बनाने की जो है वो अप्रूवल दे दिया है? आंध्र प्रदेश सरकार का नया कार्यकारी राजधानी बनाने के लिए कौन से शहर को अप्रूवल मिल गया है? तो वो शहर है आपका विशाखापट्टनम, ऑप्शन नंबर आपका बी, ठीक है। और एक बात और, कैपिटल क्या है आंध्र प्रदेश का? तो वो है आपका हैदराबाद। वहां के राज्यपाल कौन है? तो वो है आपके विश्वभूषण हरिश्चंद्र। और वहां के सीएम कौन है? वाई एस जगनमोहन रेड्डी। अगला प्रश्न हमारे सामने, भारतीय तीरंदाजी संघ यानी आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? उनका नाम बताना है और उनका नाम है आपका option number D Arjun Munda, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने, नौवां अंतर्राष्ट्रीय बाल फिल्म महोत्सव जो है वो कहां पर आयोजित किया जाएगा? यही हो गया है, ठीक है। कहां पर आयोजित किया गया था? तो यह किया गया था आपका कोलकाता में। कहां पर? कलकत्ता में। और कलकत्ता किसका राजधानी है? तो पश्चिम बंगाल यानी वेस्ट बंगाल का। वहां के सीएम कौन है? ममता बनर्जी। वहां के राज्यपाल कौन है? तो जगदीप धनखड़, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, कि दावोस में पचासवें विश्व आर्थिक मंच में भारतीय प्रति, प्रतिनिधि प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व कौन करेगा? बहुत आज बोल सकते हो आज का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि 50 वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो दावोस में होने वाला है वहां पर इंडिया को रिप्रेजेंट या लीड कौन करने वाला है, और उनका नाम है आपके हमारे भारत के रेल मंत्री पीयूष गोयल साहब जो है, ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका बी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, केरल राज्य खेल परिषद द्वारा स्थापित जीवी राज पुरस्कार यानी जीवी राजा अवार्ड जो है किस एथलीट्स ने जीता है? यानी केरला राज्य खेल परिषद द्वारा जो एक अवार्ड दिया गया है उस अवार्ड का नाम क्या है? जीवी राजा अवार्ड, जीवी राजा पुरस्कार। यह अवार्ड किस एथलीट्स को दिया गया है? और यह दिया गया है आपका मोहम्मद अनस को, ऑप्शन नंबर आपका ये। ये कौन सा गेम खेलते हैं? तो ये एक एथलीट से दौड़ते हैं ये, ठीक है। और केरल के वहां के मुख्यमंत्री कौन है? तो पिनाराई विजयन। वहां के राज्यपाल कौन है? तो वहां के राज्यपाल है आरिफ मोहम्मद खान। और वहां का कैपिटल तो वो है आपका त्रिवेंद्रमपुरम। अगला प्रश्न हमारे सामने है, मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने 2017 राष्ट्रीय लता मंगेशकर पुरस्कार किसने जीता है, ये आपको बताना है। और ये अवार्ड दिया गया है 20वीं सुमन कल्याणपुर को, ऑप्शन नंबर डी। यह एक सिंगर है, याद रखिएगा। और मध्य प्रदेश के सीएम कौन है? कमलनाथ। राज्यपाल लालजी टंडन। और राजधानी क्या है? तो वो है आपका भोपाल, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ग्लोबल ग्लोबल वेल्थ और लाइफस्टाइल रिपोर्ट के अनुसार किस शहर को लग्जरी सामानों के लिए दुनिया के सबसे सस्ते शहर में स्थान दिया गया है? और वो शहर है आपका ऑप्शन नंबर डी मुंबई। और मुंबई किसका कैपिटल है? तो महाराष्ट्र का। महाराष्ट्र के सीएम कौन है? उद्धव ठाकरे। और महाराष्ट्र के राज्यपाल कौन है? तो भगत सिंह कोश्यारी। अगला प्रश्न हमारे सामने डब्ल्यू ई एफ, ठीक है, सोशल मोबिलिटी इंडेक्स पर भारत का रैंक क्या है? और इंडिया का रैंक है छिहत्तर। अब आप सभी का पहला कमेंट्स ये होना चाहिए, आपका आज का पहला प्रश्न ये है कि इसमें टॉप पर कौन सा देश है, शीर्ष पर कौन सा देश है, उस देश का नाम आपको कमेंट कर कर बताना है। अगला प्रश्न हमारे सामने, रूस 2025 तक भारत में किस हवाई रक्षा प्रणाली वितरित करेगा? आपको बताना है। रसिया जो है 2025 तक कौन सा एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो इंडिया को देने वाला है? तो वो है आपका S forty, option number B. और रसिया का कैपिटल क्या है? तो वो है आपका मॉस्को। मुद्रा रशियन रबल और राष्ट्रपति वहां के है व्लादिमीर पुतिन। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत ने के फोर बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है, इसकी सीमा कितनी किलोमीटर तक है, यानी यह कितने मीटर तक जो है इसका रेंज है, ये आपको बताना है। और इसका रेंज है आपका 3500 किलोमीटर। किसका? के फोर बैलिस्टिक मिसाइल का। ठीक है, बैलिस्टिक मिसाइल का कितना रेंज है? तो 3500 किलोमीटर तक, जिसका सफल परीक्षण किया गया है भारत के द्वारा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, महिला एंकल इंडोनेशिया मास्टर 2020 का खिताब किसने जीता है? और यह जीता है आपका रतचानोक इंतानोन ने, ऑप्शन नंबर आपका ई। ठीक है, और आज का आपका दूसरा प्रश्न यह है कि इंडोनेशिया का आप सभी को बताना है, इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट राष्ट्रपति का नाम क्या है, वहां का कैपिटल क्या है और वहां का करेंसी क्या है। यह तीन चीज आपको इंडोनेशिया के बारे में कमेंट कर कर बताना है। और अगला प्रश्न हमारे सामने, सुनंदा पटनायक जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वो किस चीज में फेमस थी, वह एक प्रसिद्ध क्या थी? तो वह एक क्या थी? और हाँ, ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, वह एक गायक थी, यानी ऑप्शन नंबर आपका बी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, यह क्वेश्चन बोल रहा है आपका सालेहा सुल्तान जो एक टाइटेनिक क्वीन थी, ठीक है, लंबी बीमारी के कारण जिनका निधन हो गया है, वह कहां की टाइटेनिक क्वीन थी, ये आपको बताना है। वह जो है वो भोपाल की क्वीन थी। ठीक है, और भोपाल आप सभी को पता है मध्य प्रदेश का राजधानी है। वहां के मुख्यमंत्री कौन है? कमलनाथ। और राज्यपाल कौन है? तो लालजी टंडन जो है वहां के राज्यपाल है मध्य प्रदेश के। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कब के 25 जनवरी का। इसका पूरा का पूरा पीडीएफ जाकर डाउनलोड कर लेना success key98 इन से, या टेलीग्राम पर जो है वो शेयर कर दिया गया है। सो मेरे जितने भी भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों व्यक्ति का भी ख्याल रखना, ठीक है ना। चलिए।